गुड इवनिंग स्टूडेंट, आज के क्लास से हम लोग semester1 का, है ना, ध्यान रहे BBMKU university semester1 का जो कॉमन पेपर है, चाहे आपका मैथ्स मेजर पेपर हो, चाहे फिजिक्स मेजर पेपर हो, चाहे कोई सा भी मेजर पेपर हो, SEC-1 है ना, स्किल एनहांसमेंट कोर्स एक है। SEC-1 paper में mathematical and computational thinking analysis, जो कि सभी बच्चों का कॉमन पेपर है, आज से इसी पेपर को शुरू करने वाले हैं और कंप्लीट सिलेबस हम लोग करेंगे इस सीरीज में, जिसका आज ये पहला क्लास है, बहुत बेसिक क्लास है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे आज हम लोग। पहले तो सिलेबस डिस्कस कर, कर लेते हैं कि भाई आपका BBMKU university में स्पेशली सिलेबस क्या है। अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग सिलेबस है, तो चूंकि ये डेडिकेटेड कोर्सेज होगा आपके यूनिवर्सिटी के लिए, तो पहले सिलेबस डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग कोर्स पर चर्चा करेंगे, क्लास शुरू करेंगे, ठीक है। और ध्यान रहे बहुत डिटेल में हम लोग बात करेंगे, है ना, एकदम बहुत अच्छे तरीके से सब्जेक्टिव पढ़ेंगे, पूरा थ्योरी पढ़ेंगे, उसके बाद फिर बहुत सारे एमसीक्यूज करेंगे, क्योंकि एग्जाम्स में आपका एमसीक्यूज ही आएगा। सिलेबस में बाकायदा कहा गया है कि ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएगा, पर ऐसा नहीं है। क्वेश्चन जो आएगा एमसीक्यूज आएगा, ऑब्जेक्टिव आएगा, मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चंस होंगे। तो देखिए ना, यहाँ पे सबसे पहले हम आपको सिलेबस दिखा दें स्टूडेंट, जो भी बच्चे प्रेजेंट है लाइव क्लासेस में। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, SEC-1 semester1, ये कौन सी यूनिवर्सिटी है, तो BBMKU का है ये SEC-1 mathematical and computational thinking and analysis. यहाँ पे स्टूडेंट तीन यूनिट है टोटल। कॉमन पेपर है आर्ट्स वाले बच्चों का भी, जिन बच्चों का कॉमर्स बैकग्राउंड से है उनका भी है, साइंस वाले बच्चों का भी है। एक बार हम देख लेते हैं कि क्या सारे बच्चे प्रेजेंट हैं क्लास में। चलिए, हम्म, गुड इवनिंग संदीप, चलिए जी गुड इवनिंग सबको। तो देखिए यहाँ पे सिलेबस की बात करें तो, तो पहला, अ, क्या है सिलेबस जी, यूनिट 1 में है एलिमेंट्री अर्थमेटिक। एलिमेंट्री अर्थमेटिक यहाँ से भी एमसीक्यूज ही रहेगा आपके एग्जाम्स में। ध्यान रहे कि यहाँ पे कुछ कुछ टॉपिक जैसे number system and rapid method of calculation, approximation, decimalisation, ratio, proportion. तो यहाँ पे तीन चार टॉपिक्स है जी, number system and rapid, rapid method of calculation, उसके बाद approximation, decimalisation, ratio and proportion, जो कि ज्यादातर क्वेश्चन जो मुझे ऐसा लग रहा है जो कि प्रीवियस में जैसा होता रहा है, अप्रोक्सीमेशन से क्वेश्चन आएगा, डेसिमलाइजेशन से क्वेश्चन आएगा, रेशियो प्रोपोर्शन से क्वेश्चन आ सकता है, rapid of rapid method of calculation से शायद ही क्वेश्चन आए, पर हम लोग एक एक टॉपिक्स को बहुत सुंदर से पढ़ेंगे। सेकंड यूनिट जो है आपका सेट्स पढ़ना है, सेट्स में बहुत खूब अच्छे तरीके से सेट्स पढ़ना है, उसका रिप्रेजेंटेशन पढ़ना है, कितने टाइप्स के सेट होते हैं पढ़ना है, singleton set, equality of set, family और class of set, universal set वगैरह वगैरह, मतलब पूरा सेट थ्योरी पढ़ना है, इसमें बहुत मजा आएगा।
और थर्ड यूनिट स्टूडेंट हमें स्टैटिस्टिक्स पढ़ना है, है ना, definition of statistics, characteristic of statistical data, nature of statistics, limitations of statistics, collections of data और भी बहुत सारी चीजें हैं। यही टोटल स्टूडेंट तीन यूनिट्स हैं जिस आज के क्लास में हम लोग यूनिट वन का सबसे आसान और सबसे इंपॉर्टेंट, हालांकि सारा ही टॉपिक आसान है लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो बोल सकते हैं अप्रोक्सीमेशन, उसको आज हम लोग शुरू करेंगे। थोड़ा सा बच्चों को कंफ्यूज करता है ये टॉपिक कि भाई कैसे राउंड ऑफ करेंगे, सिग्निफिकेंट फिगर क्या है, डिजिट क्या है, सब समझेंगे हम लोग। तो आज की क्लास में हम यही टॉपिक शुरू करेंगे अप्रोक्सीमेशन, और आज के ही क्लास में फिर हम number system and rapid method of calculation भी पढ़ाएंगे आपको। मतलब शुरुआत करेंगे यहाँ से, जैसे जैसे टाइम होगा उस तरीके से करवाएंगे। तो चार से पांच क्लासेस में ये पूरा हम चार से पांच क्लास में यूनिट वन खत्म करेंगे, सात से आठ क्लास इसमें लगेगा और छः से सात क्लास इसमें, मतलब टोटल ट्वेंटी फाइव लेक्चर्स में पूरा सिलेबस कंप्लीट करेंगे। एक एक घंटे का लेक्चर्स होगा। आप लोग Dhanbad Maths Academy के एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए, क्लासेस यूट्यूब पर अभी आप देख पा रहे हैं, बाकी कंप्लीट पीडीएफ वगैरह आप ऐप में जाकर के देख सकते हैं। हाँ जी, चलिए गुड इवनिंग सभी बच्चों को, चलिए गुड इवनिंग जी सबको। तो स्टूडेंट हेडिंग दे दीजिए, हम लोग यूनिट वन शुरू कर रहे हैं और यूनिट वन में जो हमारा टॉपिक है अप्रोक्सीमेशन, ये शुरू कर रहे हैं हम लोग। ठीक है, क्या शुरू कर रहे हैं हम लोग? अप्रोक्सीमेशन। क्या शुरू कर रहे हैं? यूनिट वन में भी हमारा पहला टॉपिक क्या है? अप्रोक्सीमेशन शुरू कर रहे हैं हम लोग। हेडिंग दीजिए, ऐसे लिखिए अप्रोक्सीमेशन। और ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, एग्जाम तो आपका ऑब्जेक्टिव होने जा रहा है, क्या होगा? ऑब्जेक्टिव एग्जाम होगा, लेकिन हम लोग बहुत अच्छे तरीके से पूरा थ्योरी पढ़ेंगे, है ना, हम लोग खूब अच्छे से थ्योरी पढ़ेंगे तब जाकर के एमसीक्यूज हम लोग खुद से कर पाएंगे। तो जैसा कि मैंने बताया, एक बार फिर से हम दिखा दें आपको कि यूनिट वन स्टूडेंट, यूनिट वन का ये टॉपिक जो है अप्रोक्सीमेशन, इसको आज शुरू करके खत्म भी करेंगे अप्रोक्सीमेशन। टाइम बचेगा तो और दूसरा टॉपिक्स भी शुरू करेंगे यूनिट वन का। देखिए अप्रोक्सीमेशन क्या होता है, इसका जरूरत क्यों पड़ता है हमें, क्या है, कुछ क्वेश्चन है। देखिए इसका जरूरत क्या पड़, आखिर पड़ा क्यों अप्रोक्सीमेशन का जरूरत। जैसे हम लोग इसको डेली लाइफ में भी देखते हैं, जैसे एक बहुत सारे ऐसे वैल्यूज होते हैं, जैसे अगर हम आपसे कह दें कि दस को तीन से भागा लगाइए, टेन को थ्री से डिवाइड करिए, मतलब यहाँ पे टेन है, थ्री से डिवाइड करिए, करके देखिए कितने बार में आएगा, थ्री टाइम्स में। कितना, तीन तीन नौ, कितना उतर गया, एक घट, दस में से नौ गया, एक आ गया। फिर आप बोलोगे सर ये भाग कंप्लीट, हम बोलोगे चलिए डेसिमल में भाग करिए, तो आप यहाँ पॉइंट दीजिएगा, फिर से यहाँ पे जीरो, कितनी बार में, फिर से तीन बार में, यहाँ पे कितना, फिर से तीन तीन नौ, फिर से एक, फिर इसी पॉइंट के बदले फिर से जीरो देंगे, फिर से तीन बार में, फिर से नौ, फिर से एक, फिर से सेम चीज, फिर से सेम चीज, फिर से सेम चीज।
तो आप देखिएगा कि three point three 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 चलते जाएगा चलते जाएगा चलते रुकेगा ही नहीं कभी। तो बताइए आपका कॉपी खत्म हो जाएगा पर ये ये डिवाइड कभी खत्म नहीं होगा, रुकेगा नहीं। तो हमको जो आखिर लिमिटेशंस है ना हमारे पास कि पेन का, पेपर का, फिर डेटा को कलेक्ट करने का लिमिटेशंस है हमारे पास कि भाई हम इतना ही लिख सकते हैं या बहुत होगा तो इतना लिख सकते हैं, हमारे पास लिमिटेशंस है। डेटा को रिप्रेजेंट करने का लिमिटेशन है कि भाई हम कितना दूर तक लिख सकते हैं, इसलिए लिमिटेशंस है हमारे पास। तो यहाँ पे जरूरत पड़ता है अप्रोक्सीमेशन का कि हाँ जी इतना बड़ा क्यों लिखेंगे हम, दैट ऐसे नहीं लिख देंगे 3.3 या 3.33, जितना सिग्निफिकेंट फिगर तक आपको बोला जाए कि दो से दो डेसिमल प्लेसेस तक करिए। अब ये डेसिमल प्लेस क्या है, सिग्निफिकेंट डिजिट क्या है, है ना, यही सब वर्ड है। एग्जैक्ट नंबर क्या होता है, अप्रोक्सीमेट नंबर क्या होता है, सब समझेंगे, खूब अच्छे से समझेंगे। पर फिलहाल समझिए ना इसका जरूरत क्यों है, आखिर हम क्यों पढ़ेंगे इसको, समझ रहे हैं। अप्रोक्सीमेशन का यहाँ जरूरत पड़ रहा है और भी बहुत जगह पे, जैसे हम लोग अक्सर नहीं देखते हैं, जैसे कि कहीं पे मान लीजिए कि ऐसे कहीं पे आ, हम लोग देखते हैं ना कि कहीं मान लीजिए कि बारह रुपए किलो कुछ सब्जी मिल रहा है, ऐसे बोलते हैं अरे भाई राउंड ऑफ कर दीजिए, पूरा पूरा लगा दीजिए। तो डेली लाइफ में देख रहे हैं। चलिए तो फिलहाल स्टूडेंट हम लोग चलिए अप्रोक्सीमेशन को समझेंगे। अब देखिए ना, एक जैसे हम यहाँ पे आपको कॉमन एक एग्जांपल बता रहे थे, जैसे अभी एक हमारे पास नंबर आ रहा था थ्री पॉइंट, देखिए तो three point three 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 dot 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 एकदम एंड सो ऑन तक जा रहा था। इसी नंबर को हम अप्रॉक्स करके अलग तरीके से लिख सकते थे। कोई बच्चा दूसरा बच्चा अप्रॉक्स करके थोड़ा और सही करके लिखते हैं, जैसे कोई बच्चा मान लीजिए इसको लिख दिया थ्री पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है जी, कोई बच्चा मान लीजिए इसको लिख दिया थ्री पॉइंट थ्री थ्री, कोई दूसरा बच्चा हो सकता है वो बोल सकते नहीं सर हम थ्री पॉइंट थ्री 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 लिखेंगे, ये भी सही है। कोई बच्चा थ्री पॉइंट थ्री लिखे तो वो भी सही है। तो ऐसे नंबर्स को जिन्हें एक से अधिक तरीके से आप, मतलब रिप्रेजेंट किया जा सकता है, उन्हें बोलते हैं अप्रोक्सीमेट नंबर। क्या बोलते हैं? Approximate number. और वैसे नंबर जिनको सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है उन्हें कहते हैं हम एग्जैक्ट नंबर। जैसे कि टू, ये क्या हो गया, एग्जैक्ट हो गया कि हाँ भाई यही है, बट ये सब नंबर जो हो गए वो क्या हो गए, अप्रोक्सीमेट नंबर। तो छोटा सा दो को डेफिनेशन है, जल्दी से इसको भी लिख लेते हैं क्योंकि जरूरत आगे पड़ेगा जब हम रूल वगैरह समझेंगे। जैसे हम ये कह दें आपसे, जैसे हम एक एग्जांपल दे दें आपको कि जैसे two point nine seven eight two one five, लिखना नहीं है अभी, ठीक है ना, अभी जो समझाया जा रहा है इसको लिखना नहीं है कॉपी में, जब हम यहाँ पे नोट डाउन करेंगे तो खूब प्रेम से लिखना है। अगर स्टूडेंट हम आपसे ये कह दें कि हमारे पास एक नंबर है ये, हम बोल दें कि सर इस नंबर को तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए। क्या करिए, तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, तीन सिग्निफिकेंट फिगर। अब ये सिग्निफिकेंट फिगर क्या होता है समझाएंगे आगे। तो पता है इसका तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करेंगे तो क्या होगा, देखिए एक दो तीन, तो क्या होगा टू पॉइंट नाइन सेवन। अब चूंकि इस सेवन के बाद जो आगे वाला टर्म है वो पांच से अधिक है, आठ है, तो इसीलिए यहाँ पे सेवन में ये वाला में एक बढ़ जाएगा, क्या होगा आठ हो गया। This is right answer. लीजिए इसका तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ हो गया, अप्रॉक्स लिख दिए हम इसको, दिस इज अप्रोक्सीमेशन.
कैसे लिखे, सारी चीज़ें हम लोग धीरे धीरे करके समझेंगे। आइए इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहला तो हमारा यही है कि भाई एग्जैक्ट नंबर होता क्या है, दो लाइन का छोटा सा डेफिनेशन है। चलिए एक स्टूडेंट कह रहे हैं सेमेस्टर फोर का क्लास कब होगा जी? सेमेस्टर फोर का स्टूडेंट क्लासेस जो है वो कल सुबह नौ बजे से होगा, तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है, कल सुबह नौ बजे मिलेंगे हम लोग लाइव क्लासेस में, ठीक है। इस पे आए उससे पहले सबसे पहले लिखिए ना आप लोग एग्जैक्ट नंबर क्या होता है, क्या लिखना है सबसे पहले, exact number, exact exact number, exact number लिखिए तो जल्दी से लिखिए an exact number. Exact number क्या होता है? वैसे नंबर जिसको रिप्रेजेंट करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका हो। देखिए an exact number can only, ये डेफिनेशन कॉपी में होना चाहिए आपका, an exact number, an exact number can only be, can only be express in, expressed in one way, one way and cannot simplified further, and cannot, and cannot, cannot simplified, simplified further, उसे और सिंप्लीफाइड नहीं किया जा सकता है ये, ठीक है। उसे मतलब वैसे नंबर जिसे सिंप्लीफाइड फर्दर नहीं किया जा सकता है उस नंबर्स को ही एग्जैक्ट कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल भी यहाँ पे लिख लीजिए अगर आपको लिखना है। जैसे देखिए नंबर वन क्या है कि भाई एग्जाम्पल ऐसे लिखिए कि टू कॉमा फोर कॉमा सिक्स, ये सब जो नंबर्स है ना डॉट डॉट डॉट, ये सब क्या है एग्जैक्ट नंबर्स है। ईटीसी, यहीं पे ईटीसी कर दिया एटसेट्रा, कैसे ऐसे जो नंबर्स होते हैं वो सब एग्जैक्ट नंबर होते हैं। एक लाइन छोटा सा और लिख लेते हैं क्या हम लोग, चलिए अप्रोक्सीमेट भी जरा देख ही लीजिए। अप्रोक्सीमेट नंबर क्या होता है, अप्रोक्सीमेट नंबर क्या होता है, देखिए अप्रोक्सीमेट नंबर क्या कहेंगे, वैसे नंबर जो सर्टेन डिग्री ऑफ एक्यूरेसी बता रहा हो। सर्टेन डिग्री का मतलब कि कुछ दूरी तक वो सही बता रहा हो। जैसे कि 3.3 अगर लिख दें हम 3.33 ऐसे, तो यह क्या हो रहा है कि डेसिमल के बाद दो प्लेसेस तक सही बता रहा है। अब 3.3333 लिखे तो तीन प्लेसेस तक, चार प्लेसेस तक, है ना। तो ऐसे नंबर्स को ही हम बताते हैं कि वैसे नंबर जो एक सर्टेन डिग्री तक सही बता रहा हो, उसके बाद अप्रॉक्स गलत वलत हो सकता है, तो वैसे नंबर्स को हम बोलते हैं अप्रोक्सीमेट नंबर कि ये लगभग वाला अप्रॉक्स वाला नंबर है, है ना। तो लिखेंगे those numbers which do not certain degree of accuracy, those number, those number which do not, which do not certain Degree of accuracy, certain degree of accuracy, certain degree of accuracy. देखिए एग्जाम्पल लेंगे ना तो ज़्यादा बेहतर हम लोग समझ पाएंगे। जैसे कि स्टूडेंट एग्जाम्पल पहला ले लेते हैं, सबसे पहले example root two. Root two क्या है, इस रूट टू को ना हम एक तरीके से नहीं लिख सकते हैं। कुछ बच्चे इस रूट टू को अलग तरीके से लिख सकते हैं, कुछ बच्चे अलग तरीके से। क्या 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 मतलब हुआ, जैसे आपको पता ही होगा कि इसका वैल्यू क्या होता है जी, one point four one four two dot dot dot. जैसे मान लीजिए कि हो सकता है अगर हम आपसे पूछते हैं कि रूट टू का वैल्यू क्या होता है तो आप बताते सर कि रूट टू का वैल्यू होता है वन पॉइंट वन फोर वन, आप ये बता देते। या कोई हो सकता है कोई फिर बोलते कि सर हम इतने लिख रहे हैं वन पॉइंट वन फोर वन बस। या हो सकता है कोई रूट टू का वैल्यू ये बता दे कि रूट टू का वन पॉइंट फोर बस इतने बोलते हैं। ये भी सही है, ये भी सही है, पर ये कहाँ तक सही है, तो डेसिमल के बाद तीन प्लेसेस तक बताया जा रहा है इसमें एक्यूरेसी, इसमें बता रहा है सिर्फ एक प्लेसेस तक। ये ज्यादा एक्यूरेट है ऊपर वाला, ये तीन डिग्री तक सही बता रहा है, ये सिर्फ एक डिग्री तक। और बताइए four four one four two student, four two है ना, four one four two, sorry थोड़ा सा ऐसे होता है, फोर वन फोर टू ना, one point four one four two ऐसे। कोई मान लीजिए यहाँ तक बताते हैं, यहाँ तक बताते हैं तो उनका भी सही है। रूट टू का वैल्यू मान लीजिए कि वन पॉइंट फोर वन फोर यहाँ तक बताते हैं तो ये भी सही। डिग्री ऑफ एक्यूरेसी अलग है, तो ऐसे नंबर्स को हम बोलते हैं अप्रोक्सीमेट नंबर, ठीक है। और ध्यान दीजिए हम ये इसलिए लिख रहे हैं ना ताकि आगे जरूरत भी पड़ेगा हम लोग को। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, रूट थ्री का वैल्यू कितना होगा, तो रूट थ्री का वैल्यू होता है one point seven three, one point seven three लिख सकते हैं, और भी आप बढ़ाएं तो लिख सकते हैं वन पॉइंट सेवन थ्री टू भी लिखा हुआ है, चलिए वन पॉइंट सेवन थ्री टू लिखा हुआ है। सेकंड, चलिए अब थर्ड नंबर भी देख ही लीजिए। तीसरा और क्या है हमारे पास, रूट फाइव है। रूट फाइव का वैल्यू क्या होगा, two point three two something होगा कुछ, टू पॉइंट टू थ्री सिक्स है, two point two three six dot dot dot. फिर आइए ना, पाई का वैल्यू क्या होता है, अभी हम पाई का वैल्यू बता ही रहे थे क्या, नहीं, तो पाई का वैल्यू होता है three point one four one five nine, three point one four one five nine. फिर उसके बाद क्या है, डॉट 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 दिया गया है। ये सब नंबर अप्रोक्सीमेट नंबर है। पांचवा कुछ और लिख देते हैं एग्जाम्पल, एक्सपोनेंशियल का वैल्यू, ई का वैल्यू होता है टू पॉइंट सेवन वन एट होता है, सेवन वन एट और क्या है, टू भी है, डॉट डॉट डॉट। तो ये सब जो नंबर्स है ना स्टूडेंट, सब अप्रोक्सीमेट नंबर है, ईटीसी भी जरूर यहाँ पे दे दीजिएगा, एटसेट्रा। सैम थ्री का कब करवाइएगा सर जी? अच्छा सैम थ्री हम समझे नहीं, सैम थ्री का क्यों करवाएंगे, सैम थ्री का तो एग्जाम खत्म हो गया ना जी। हाँ सैम थ्री का तो एग्जाम खत्म हो गया है BBMKU में। वीवीयू का जो क्लासेस है सैम थ्री का वो ऐप में अपलोड कर दिया गया है mathematical का, तो क्या जरूरत है।
तो मुझे लग रहा है कि बातें आप समझ पा रहे होंगे कि एग्जैक्ट नंबर क्या होता है, वैसा नंबर जिसको रिप्रेजेंट करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका हो, जैसे two four five six and so on. Approx approximate number क्या होता है या अप्रॉक्स नंबर क्या होता है, वैसा नंबर जिसको अलग अलग तरीके से रिप्रेजेंट किया सकता हो, जो सर्टेन डिग्री ऑफ एक्यूरेसी बताता हो। जैसे रूट टू को ऐसे भी लिख सकते हैं, वन पॉइंट फोर वन भी लिख सकते हैं, one point four one four भी लिख सकते हैं। तो ये सारी चीजें हैं। तो रूट टू का वैल्यू, रूट फाइव का, रूट थ्री का वैल्यू, ये सब वैल्यू याद रखना है। एग्जाम में सीधा सीधा पूछ देगा आपसे कि बताइए रूट रूट टू का वैल्यू कौन सही है, चार को ऑप्शन देगा सही कौन है, क्योंकि भाई सेम वन में mathematical है, कॉमन पेपर है, तो आर्ट्स वाले बच्चों को भी यही पढ़ना है, साइंस वाले बच्चों को भी यही पढ़ना है, कॉमर्स वाले बच्चों को भी यही पढ़ना है, तो इसीलिए बहुत आसान पेपर होगा, है ना। तो खूब अलग अलग लेवल पे टिपिकल वाला तैयारी नहीं, में परेशान नहीं हो जाना है, खूब बहुत बेसिक से ही क्वेश्चंस रहता है। तो अब mathematical का भाई आप लोग जान ही रहे हैं। हाँ चलिए, तो अब स्टूडेंट आते हैं आगे। अब यहाँ पे बात आता है समस्या सिग्निफिकेंट फिगर क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्योंकि जैसे अभी हम यहाँ पे आपको बता रहे थे, जैसे रूट टू का, सॉरी यहाँ रूट टू का ही वैल्यू जैसे हम यहाँ पे दे दें, यहाँ पे जैसे लिखना नहीं है अभी, ठीक है। रूट टू का वैल्यू क्या होता है जी, one point four one four two, इकतालीस बयालीस डॉट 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 ऐसे। इस तरीके से बस याद रखने के लिए हम बता दिए आपको रूट टू का वैल्यू वन पॉइंट इकतालीस बयालीस ऐसे, हालांकि डेसिमल के बाद आप ऐसे काउंट नहीं कर सकते, बट याद रखने के लिए रख सकते हैं इकतालीस बयालीस। तो क्या है रूट टू का value one point four one four two. अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि राउंड ऑफ या approximate the value of root two up to three decimal places, कि तीन डेसिमल प्लेसेस तक, डेसिमल के बाद तीन, थ्री डेसिमल प्लेसेस तक इसको राउंड ऑफ करिए, या फिर ऐसे पूछ देता कि भाई थ्री सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, दो सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, सिग्निफिकेंट फिगर या सिग्निफिकेंट डिजिट एक ही चीज है। ये सिग्निफिकेंट डिजिट क्या होता है, राउंड ऑफ करने का मतलब तो समझ रहे हैं, काट छाट करना, अप्रॉक्स कर देना। तो बोल दिया जाए आपसे कि इसको थ्री सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, तो क्या होगा पता है, इसको थ्री सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करने बोलेगा तो इसका आंसर हो जाएगा रूट टू का वैल्यू जो होगा वन एक एक हो गया, यहाँ पे फोर वन दीजिए, तीन सिग्निफिकेंट फिगर हो गया। डेसिमल प्लेसेस का बात होगा, तीन डेसिमल प्लेसेस तो होगा वन पॉइंट फोर वन फोर, वो डेसिमल प्लेसेस पॉइंट के बाद काउंट होता है। थोड़ा लग रहा है ना कंफ्यूजन कि सिग्निफिकेंट फिगर क्या है, डेसिमल प्लेसेस क्या करने लग रहे हैं, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन तो वही सब आएगा। आइए सिग्निफिकेंट फिगर के बारे में भी हम यहाँ पे आपसे बात कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि सिग्निफिकेंट फिगर क्वेश्चंस में आ सकता है कि डिजिट दे देगा, एक एक नंबर्स दे देगा, बोला कितने सिग्निफिकेंट फिगर है इसमें काउंट करके बताइए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। चलिए ना थोड़ा सा हेडिंग बनाइए आप लोग, सिग्निफिकेंट फिगर लिखिए, सिग्निफिकेंट डिजिट, सिग्निफिकेंट डिजिट बोलिए चाहे आप फिगर बोलिए, एक ही बात है।
हम्म, चलिए लिखिए सिग्निफिकेंट फिगर यहाँ पे क्या होता है, इसका डेफिनेशन जरा जल्दी से लिख लेते हैं कि सिग्निफिकेंट फिगर कहते किसको है, उसके बाद क्वेश्चंस वगैरह पर आएंगे हम लोग। देखिए significant figure are the number of digit, significant, significant figure, significant figure बोलिए चाहे सिग्निफिकेंट डिजिट बोलिए, एक ही बात है। तो बहुत जगह अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग मिल सकता है, एग्जाम में भी क्वेश्चन में सिग्निफिकेंट डिजिट बोल देगा चाहे सिग्निफिकेंट फिगर बोल देगा, तो एक ही बात है। Significant figure are the number of digit, कि किसी नंबर्स में, किसी नंबर में डिजिट तो समझ रहे हैं, डिजिट को किसको बोलते हैं, अंक को डिजिट बोलते हैं, आपको पता है ना कि डिजिट किसको बोलते हैं, 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, यही टोटल 10 गो डिजिट है, 1 से लेकर के 9 तक और फिर 0, ये टोटल 10 ही डिजिट है। इसी डिजिट को कंबाइन कर करके हम लोग नंबर बनाते हैं, जैसे कि 1 0 10 बन गया, एक नंबर हो गया, 1 5 15 एक नंबर हो गया, तो डिजिट इतना ही है। तो बोला गया सिग्निफिकेंट फिगर क्या होता है, तो सिग्निफिकेंट फिगर जो होता है नंबर ऑफ डिजिट, कि कितना डिजिट है वहां पे। देखिए significant figure are the number of digit, the, the number of digit, the number of digit, the number of digit, ठीक है, in a value, the number of digit in a value, in a value, ठीक है, often a measurement that, often a measurement, often a measurement, measurement, ठीक है, measurement that contribute to the, measurement that contribute to the degree, contribute, contribute to the degree of accuracy, contribute to the degree of accuracy, degree of, degree of accuracy, ठीक है, of the value.
क्या है बात यहाँ पे थोड़ा सा समझ लेते हैं हम लोग कि यहाँ पे क्या है, क्या रहा है। सिग्निफिकेंट फिगर क्या होता है ना कि नंबर ऑफ डिजिट होता है, वैसे नंबर ऑफ वैसे डिजिट को काउंट करना है, वैसे डिजिट को गिनना है जो नंबर्स के वैल्यू को जब हम मेजरमेंट करें, मतलब उसका यूज कर रहे हो तो उसके डिग्री ऑफ एक्यूरेसी में कंट्रीब्यूशन देता हो। क्या मतलब हुआ, एग्जाम्पल से खूब अच्छे से समझेंगे, लेकिन फिर भी समझ, जैसे हम कहीं पे लिख दें कि फाइव जीरो वन टू, यहाँ पे क्या डिजिट है, एक डिजिट, दो, तीन, चार, तो यहाँ पे इसका जो एक्यूरेसी, डिग्री ऑफ एक्यूरेसी है, मतलब जो कह सकते हैं इसका जो एग्जैक्टली वैल्यू जो है उसको बताने में क्या सारा का सारा डिजिट काम कर रहा है, फाइव भी, जीरो भी, वन भी, टू भी, हाँ सबका सब अपना अपना कंट्रीब्यूशन दे रहा है। तो हम बोल पाएंगे यहाँ पे चार सिग्निफिकेंट डिजिट है। कितना सिग्निफिकेंट डिजिट है, चार सिग्निफिकेंट डिजिट है। कितना है, चार सिग्निफिकेंट डिजिट है, है ना। तो डिग्री ऑफ एक्यूरेसी को बताने के लिए जो हम लोग डिजिट का यूज होता है उसको काउंट करके बोल देंगे इसके पास चार सिग्निफिकेंट डिजिट है। लेकिन यही चीज ऐसा बोलते हैं कि जीरो फाइव टू वन, तो इसमें कितना होता है, मुझे उम्मीद है कि आप लोग सब लोग बता पाएंगे यहाँ पे। हम्म, यहाँ पे स्टूडेंट देखिए क्या हम बात कर रहे हैं कि जीरो फाइव टू वन, तो इसमें सिग्निफिकेंट डिजिट कितना है, तो आपका जवाब होना चाहिए सर इसमें सिर्फ तीन है, क्योंकि इसमें ये जो है इसके डिग्री ऑफ एक्यूरेसी को बताने में कोई इसका रोल नहीं है, आगे है इसीलिए। तो अब यहाँ पे अब मान लीजिए यही चीज ऐसा रहता कि मान लीजिए कि पॉइंट टू फाइव जीरो जीरो अगर ऐसा रहता तब क्या होता, जैसे यहाँ पे सिग्निफिकेंट डिजिट कितना है, तीन है, यहाँ पे सिग्निफिकेंट डिजिट कितना है, तो आप बोलेंगे सर टू फाइव, अब इस जीरो को काउंट करेंगे कि नहीं करेंगे, तो काउंट करेंगे। क्यों करेंगे, यहाँ पे चार हो गया, कैसे हो गया, हम बहुत अच्छे से अभी रूल बता देंगे कि हम लोग पता कैसे करेंगे कि भाई आखिर कब सिग्निफिकेंट काउंट हो जाएगा कब काउंट नहीं होगा, ये समझ लेंगे, क्योंकि एग्जाम में पूछ देगा, ऐसा नंबर दे देगा, बोलेगा इसमें क्या को सिग्निफिकेंट डिजिट है, काउंट करके बताइए। तो देखिए इसमें चार गो सिग्निफिकेंट डिजिट है, पर इसमें क्या गो है, सिर्फ तीन गो है, समझ रहे हैं। अच्छा यही चीज अगर हम ऐसा देते हैं टू फाइव जीरो जीरो दे देते हैं तो इसमें सिर्फ दो गो सिग्निफिकेंट डिजिट है। तो डेसिमल के लिए विदाउट डेसिमल के लिए कैसे रूल चेंज हो जा रहा है, एक एग्जाम्पल से कुछ रूल्स लिख लेते हैं, फिर उस एग्जाम्पल्स की मदद से हम लोग तुरंत ही देख लेंगे। चलिए यहाँ पे देखिए ना, तो अभी हम क्या लिखे हैं, सिग्निफिकेंट डिजिट का डेफिनेशन क्या लिखे हैं, तो लिखे हैं significant figures are the numbers of digit in a value, often a measurement that contribute to the degree of accuracy of the value. ठीक है, चलिए, मतलब वैसे डिजिट का नंबर्स है जो वैल्यू को मेजर किया जा रहा हो तो उसके डिग्री ऑफ एक्यूरेसी में कंट्रीब्यूशन देता हो, कंट्रीब्यूट करता हो। ठीक है, चलिए नहीं आगे लिखते हैं हम लोग, कुछ नोट करके लिख लेते हैं कि आखिर हम लोग को काउंट कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे नोट लिखिए जल्दी से, हम पता कैसे करेंगे, लिखिए नोट क्या कि for non decimal number, note number one में क्या कि for non decimal for non decimal numbers. क्या अगर नॉन डेसिमल नंबर्स रहेगा तो रूल क्या होगा, रूल को थोड़ा सा जल्दी से लिख लेते हैं। क्या करेंगे कि count the digit from first non zero to last non zero. क्या लिखेंगे, count, count the, count the digit, count the digit from first non zero, first non zero to last non zero. Example भी जरा देखते चलिए साथ साथ। यहाँ पे ये कह रहा है, जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ये कह रहा है स्टूडेंट, यहाँ पे ये आपसे बोला जा रहा है कि अगर नॉन डेसिमल नंबर्स रहा, मतलब उसमें दशमलव नहीं रहा, पॉइंट नहीं रहा नंबर्स में, तो उसमें हम सिग्निफिकेंट डिजिट कैसे काउंट करेंगे। तो क्या है कि count the digit from first non zero. First non zero किधर से होगा, ध्यान दीजिए हमेशा लेफ्ट तरफ से, from first non zero to the last non zero. मतलब जैसे अगर यहाँ पे लिखा हुआ हो जैसे two seven zero eight nine two one, तो फर्स्ट किधर से काउंट करेंगे, लेफ्ट तरफ से हम इसमें काउंट करेंगे। एक नॉन जीरो है ना फर्स्ट, फिर दो तीन चार पाँच छः सात, लास्ट नॉन जीरो ये है, फर्स्ट नॉन जीरो ये है, तो इसके बीच के सब काउंट कर दीजिए, सब क्या टोटल जितना है पाँच होगा छः होगा, वही सिग्निफिकेंट फिगर है उस नंबर का। एग्जाम्पल भी साथ साथ लेके चलते हैं ना हम लोग यहाँ पे। जैसे टू सेवन फाइव है, तो इसमें क्या सिग्निफिकेंट फिगर है आप लोग कमेंट करके बता दीजिए। फिर यहाँ पे दूसरा लेके चलते हैं, जैसे यहाँ पे नंबर वन ले लेते हैं, फिर नंबर टू ले लेते हैं। नंबर टू क्या है, point two seven five two है, ठीक है। ये यहाँ पे जीरो टू जीरो। नंबर फोर, एक और एग्जांपल ले लेते हैं, थ्री जीरो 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 टू, इसमें भी ले लेते हैं। एक और एग्जांपल यहाँ पे ले लेंगे, मान लीजिए जीरो टू फाइव जीरो जीरो, इसमें क्या सिग्निफिकेंट डिजिट है। तो देखिए इसमें क्या गो है, नॉन जीरो, पहला नॉन जीरो ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट नॉन जीरो ये, लास्ट नॉन जीरो ये, तो एक दो तीन, टोटल तीन गो है। इसका क्या होगा, थ्री सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट डिजिट, तीन सिग्निफिकेंट डिजिट है यहाँ पे, ठीक। इसके बाद इसमें क्या सिग्निफिकेंट डिजिट है, हम कॉपी कर देते हैं, आप लोग लिख लीजिएगा। इस वाले में क्या है, तो फर्स्ट नॉन जीरो कौन है, ये है फर्स्ट नॉन जीरो, एक दो तीन चार, लास्ट ये वाला है, तो चार गो हो गया यहाँ पे।
तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, फोर सिग्निफिकेंट डिजिट है यहाँ पे। यहाँ पे क्या है, फर्स्ट नॉन जीरो ये है और लास्ट भी नॉन जीरो यही है। तो इस वाले केस में अगर हम काउंट करने जाएंगे स्टूडेंट तो यही सिर्फ और सिर्फ एक है, तो this is one significant digit, ठीक है। यहाँ पे थ्री जीरो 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 जीरो, पहला नॉन जीरो ये है, अंतिम नॉन जीरो ये है, तो इसमें एक दो तीन चार पाँच, तो पांचों का पांचों काउंट हो जाएगा। डिजिट में ये अब जीरो को भी डिजिट ही है, है ना जी, जीरो भी तो डिजिट ही होता है, तो इसीलिए यहाँ पे बीच वाला जीरो काउंट हो गया, यहाँ पे आगे वाला जीरो काउंट नहीं हुआ। तो कितना हो गया, तीन दो पाँच, तो यहाँ पे पाँच, यहाँ पे कितना था, एक था, यहाँ पे कितना पांच सिग्निफिकेंट। इसका आप लोग कमेंट करके बता दीजिए क्या होगा। अंतिम वाला बताइए, चलिए अंतिम वाला बताइए, अंतिम वाला जल्दी से बता दीजिए आप लोग, चलिए जल्दी से बता दीजिए अंतिम वाला क्या होगा। संदीप कह रहे हैं दो, हम्म ठीक है, कितना होगा जी, तो फर्स्ट नॉन जीरो कौन है, टू, अंतिम नॉन जीरो कौन है, फाइव, तो इसलिए इसमें सिर्फ दो ही काउंट होगा। तो उम्मीद है कि सारे बच्चे जो हैं वो समझ पा रहे होंगे कि सिग्निफिकेंट डिजिट जो है हम लोग कैसे पता कर रहे हैं। लेकिन ये किसके लिए था भाई, तो ये जो सिग्निफिकेंट डिजिट का रूल था फॉर नॉन डेसिमल नंबर, जिसमें डेसिमल वगैरह नहीं है उसके लिए ये रूल था। डेसिमल रहेगा तो थोड़ा सा चेंज होगा, और उसके बाद फिर हम लोग आएंगे आगे अप्रोक्सीमेशन वगैरह पे बात करेंगे। जल्दी से लिखिए नोट नंबर टू में, नोट टू क्या था, for decimal number, for decimal numbers. अगर डेसिमल नंबर रहेगा तब हम लोग क्या, क्या रूल रहेगा सिग्निफिकेंट डिजिट काउंट करने का, तो उस केस में जो स्टूडेंट हमारा रूल होगा वो होगा count all the digit from first non zero digit. इसमें सिंपल है, नॉन डेसिमल के लिए फर्स्ट नॉन जीरो से लास्ट नॉन जीरो तक था, इसमें ऐसा नहीं है। डेसिमल वाले में फर्स्ट जीरो से, फर्स्ट नॉन जीरो से लास्ट जहां तक भी जाए, चाहे जीरो पे खत्म हो चाहे नॉन जीरो पे खत्म हो, सब काउंट कर लेंगे। इसमें बोलता है count all the digit from first non zero digit. कहता है इसका rule count all the digit, all the digit from, from first non-zero digit, from first non-zero digit.
देखिए कुछ एग्जाम्पल्स भी साथ साथ देखते चलते हैं जी। चलिए पहला एग्जाम्पल लेके चलते हैं, अब आप लोग आप बताइएगा यहाँ पे, जैसे 6.21, तो ये क्या कहता है कि इसमें आपको जब डेसिमल वाला रहेगा तो फर्स्ट नॉन जीरो से जितना है सबको काउंट कर लीजिए। तो फर्स्ट नॉन जीरो कौन है, 6 है, तो 6 6, फिर एक यहाँ पे एक यहाँ पे, टोटल क्या हुआ 3 हुआ, तो 3 सिग्निफिकेंट हो जाएगा। नंबर 2 देखते हैं, नंबर 2 क्या है, point one two three, one two three zero, इसमें क्या हुआ है कमेंट कर बताइए, इसका आप लोग आंसर कमेंट करिए। चलिए इसका आंसर कमेंट करिए सारे बच्चे। नंबर 2 का कितना होगा जल्दी से कमेंट करके बताइए सब बच्चे। 3 वाला हम लिख देते हैं। चलिए क्या आंसर आया भाई? एक स्टूडेंट कह रहे हैं कि क्या ये कोर्स पेड होगा? देखिए कोर्स, देखिए यूट्यूब पे पढ़ाने के लिए ना आप लोगों को स्पष्ट बताएं हम, तो यूट्यूब पे पढ़ाने के लिए यूट्यूब पे लोग मतलब ऐसा होता है ना कि यूट्यूब पे व्यूज़ वगैरह मतलब अलग तरीके का कॉन्सेप्ट चल रहा होता है यूट्यूब पे, तो हम लोग व्यूज़ के लिए आपको नहीं ऐसा पढ़ा रहे होते। व्यूज़ के लिए अगर हम पढ़ा रहे होते तो टाइटल थंबनेल ऐसा होता कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सीधा क्वेश्चंस करवाते, कोई कॉन्सेप्ट, ये सब तो कॉन्सेप्ट है। जो हमारा क्लास का जो हमारा टॉपिक है वो तो अप्रोक्सीमेशन है, तो ये सब हम क्यों बताते हैं आपको। तो जब खूब डेडिकेशन से बताया जा रहा है, अगर मान लीजिए आप आर्ट्स बैकग्राउंड के बच्चे हैं या कॉमर्स बैकग्राउंड के बच्चे हैं, मैथ्स मेजर पेपर के अलावा यदि किसी बैकग्राउंड के बच्चे हैं आप, तो आप Dhanbad Maths Academy ऐप का ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। वहाँ पे आप इस पूरे कोर्स को 100 रुपीज़ में या 50 रुपये भी होता है कोर्स का फी, पूरा mathematical जिसमें 25-30 लेक्चर्स होगा, फिर मैराथन क्लासेस लास्ट में लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, खूब सारा पीडीएफ, अदर पेपर्स का भी आपको वहाँ पे मदद होता है। तो 50-60 रुपये में कोर्स हम लोग देते हैं mathematical का। बाकी जिन बच्चों का मैथ्स मेजर पेपर है उन लोगों के लिए मैथ्स मेजर का ही कोर्स में इसको फ्री देते हैं हम लोग। बाकी फिजिक्स माइनर, केमिस्ट्री माइनर, बाकी अदर पेपर्स के कोर्सेस सब सिर्फ 800 रुपीज़ में। कुछ मैथ्स मेजर जो बच्चे हैं जिनका, तो उसमें मैथ्स का पूरा मेजर का कोर्स और बाकी ये सारी चीज़ें उन लोगों को फ्री में वहाँ पे देते हैं उसी कोर्स में। तो मिनिमम फी है, तो यहाँ पे पेड और फ्री, फ्री का तो बात नहीं होना चाहिए, क्योंकि यूट्यूब पे हम पीडीएफ तो दे नहीं सकते हैं ना फ्री का। यूट्यूब पे पीडीएफ देने का ऑप्शन नहीं है, ऐप में खूब अच्छे ढंग से सारा किया गया है। तो चलिए फिर भी यूट्यूब पे तो क्लास हो ही रहा है, कोई दिक्कत है नहीं। तो देखिए यहाँ पे क्या है question ji, count all the digit from first non zero. देखिए इसमें कितना डिजिट है, 1 2 3, फर्स्ट नॉन जीरो ये है तो काउंट कर लीजिए, तो 3 सिग्निफिकेंट डिजिट है, 3 सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट फिगर भी बोल सकते हैं या सिग्निफिकेंट डिजिट भी बोल सकते हैं। थ्री सिग्निफिकेंट, इसमें क्या है, फर्स्ट नॉन जीरो यहाँ से मिल रहा है एक दो तीन और ये चार, इसको भी काउंट करेंगे। क्यों? क्योंकि डेसिमल के लिए क्या है, फर्स्ट नॉन जीरो से लास्ट तक काउंट कर दीजिए, चाहे लास्ट में जीरो हो चाहे कुछ भी हो। अब इस सब का वैल्यू है आपको, जब हम लोग डेसिमल खूब अच्छे से नंबर सिस्टम जब पढ़ेंगे ना तो इसका महत्व है, ये बता रहा है कि ये जीरो का मतलब ये नहीं कि कोई वैल्यू नहीं, ये बता रहा है कि हाँ जी इसके बाद ये जीरो है, एग्जैक्टली इसका मीनिंग है। इसलिए यहाँ पे एक दो तीन चार, यहाँ पे कितना होगा, फोर सिग्निफिकेंट डिजिट, कितना होगा यहाँ पे, फोर होगा, वन टू थ्री जीरो, इसमें जीरो भी काउंट हुआ। इसमें देखिए पहला नॉन जीरो कहाँ मिल रहा है, यहीं पे मिल रहा है, तो इसका कोई महत्व नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ एक सिग्निफिकेंट डिजिट है। इसमें देखिए पहला नॉन जीरो ये एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल छः गो हो गया यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना है, सिक्स सिग्निफिकेंट डिजिट। तो उम्मीद है कि आप सारे बच्चे इस चीज को खूब अच्छे से समझ पा रहे होंगे। चलिए, क्या एक टॉपिक समझ में आया सबको? अब एक होता है स्टूडेंट डेसिमल प्लेसेस, ऐप में लाइव नहीं चल रहा है, अच्छा यूट्यूब पे हटा देंगे ना तो ऐप में लाइव चलेगा, ठीक है। यूट्यूब वाला जब जैसे कल से ऐप में ही लाइव चलेगा, यूट्यूब पे नहीं चलेगा, ठीक है। चलिए तो आप देखिए ना थोड़ा सा यहाँ पे एक, एक और टॉपिक हम बताते हैं आपको, डेसिमल प्लेसेस। सिग्निफिकेंट फिगर तो आप समझ गए, अब थोड़ा सा डेसिमल प्लेसेस भी जान लीजिए कि डेसिमल प्लेसेस क्या होता है। दैट एग्जांपल से बताएंगे हम आपको। जैसे कि इसमें क्या होगा डेसिमल प्लेसेस, जैसे मान लीजिए एग्जांपल के लिए, मान लीजिए हम ऐसा ले लेके एग्जांपल, देखिए जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे लिखा हुआ है one point four one four two nine eight three two and so on dot dot dot, मान लीजिए कुछ इस तरीके से कोई रैंडम सम नंबर दे दिए। अब डेसिमल प्लेसेस का मतलब होता है ना कि वैसा प्लेस जो डेसिमल के बाद काउंट हो रहा हो। अगर हम बोल दें कि इसको थ्री डेसिमल प्लेसेस तक राइट, क्या हम बोल दें कि write write it with, write it with किसके साथ, with three decimal places, decimal places. Decimal places का मतलब होता है कि डेसिमल के बाद डिजिट को काउंट करना। मतलब बोल दिया हमने थ्री डेसिमल प्लेसेस बोला ना, तो वन जैसे था लिख दीजिए, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा जी, इसका आंसर जो होगा वो होगा कि जैसे वन है ठीक है, थ्री डेसिमल प्लेसेस तक लिखना था हमको, तो फोर वन और फिर यहाँ पे फोर, तो यही हो गया थ्री डेसिमल प्लेस, यही थ्री डेसिमल, यहाँ वन टू थ्री, बस यही थ्री डेसिमल प्लेस, बस हम आपको समझाना का प्रयास कर रहे थे।
चलिए यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए आप लोग, यहाँ पे मुझे उम्मीद है कि आप समझ पा रहे होंगे कि किस तरीके से डेसिमल प्लेसेस और सिग्निफिकेंट फिगर में क्या क्या डिफरेंस है। क्लियर है? अब आता है बारी स्टूडेंट लिखने का हम लोग को अप्रोक्सीमेशन, किस तरीके से हम लोग नंबर्स को अप्रॉक्स करते हैं, अप्रोक्सीमेट कैसे करते हैं। आइए तो राउंड ऑफ करना सीखेंगे, नंबर्स को अप्रॉक्स करना सीखेंगे। जैसे एक एग्जांपल हम आपको यहाँ पर बता रहे थे, देखिए ना, पाई का वैल्यू सब बच्चों को पता ही है कि पाई का वैल्यू क्या होता है, three point four one four, sorry one four one five nine two six five three six dot three five dot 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 and so on चलता है। हम्म, हेलो, हाँ बोलिए। हम्म हम्म बोलिए। हम्म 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 हाँ, आप लोग ना, आप और आपकी माँ शायद बहुत लंबे समय से बार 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 पूछ रहे हैं क्लास स्टार्ट हो गया है, क्लास स्टार्ट हो गया, और हम हर बार यही बता रहे हैं कि क्लास स्टार्ट हो गया है। कैसे बताएं आप बताइए। वो भी आपकी माँ को बताए थे, है ना? कोई नहीं डॉली, तो अब हम्म अच्छा कोई नहीं, अभी व्हाट्सएप पे मैसेज कर लीजिए, हम एक बार देख लेते हैं, ठीक है? ठीक ठीक, चलिए चलिए ना जल्दी से आगे लिख लेते हैं। जैसे अभी हम यहाँ पे बता रहे थे कि जैसे पाई का वैल्यू हम लोग जानते हैं ना कि पाई का वैल्यू क्या होता है, three point one four one five nine two six and so on. अगर हम बोल दें कि इसको थ्री सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, राउंड ऑफ मतलब राउंड, राउंड ऑफ का मतलब होता है काट छाट के छोटा करना, इसको थ्री सिग्निफिकेंट तक छोटा करिए, three significant figure, significant figure बोले हैं, डेसिमल प्लेसेस नहीं बोले हैं, थ्री सिग्निफिकेंट फिगर तक। तो कैसे करेंगे, हम काउंट करेंगे, पहला दूसरा तीसरा, यहाँ तक तीन सिग्निफिकेंट फिगर आ रहा है। तो हम चेक करेंगे स्टूडेंट कि जहां तक हमको लिखना है उसके बाद वाला डिजिट क्या है, समझे? फिर से मेरी बात सुनिए, जैसे थ्री पॉइंट वन फोर मतलब थ्री, हमको यहीं तक ना थ्री हो जा रहा है। अगर आपको बोले थ्री सिग्निफिकेंट फिगर तक काम करिए, थ्री सिग्निफिकेंट फिगर तक अप्रॉक्स करके लिख दीजिए, राउंड ऑफ करके लिख दीजिए, तो हम क्या करेंगे कि हमको कहाँ तक बोला गया था, थ्री तक बोला गया था ना, तो मान लीजिए यही वाला हमारा थ्री है, तो इसके बाद वाले को देखेंगे कौन कौन है, वन है ना, पांच से कम है ना, पांच से कम है ना, तो एज it is लिख देंगे। क्या लिख देंगे कि भाई तीन कहाँ तक हो रहा था, थ्री पॉइंट वन फोर यहीं तक हो रहा था, इसके बाद क्या था, वन था, मतलब पांच से छोटा है, तो एज it is लिख देंगे। इसके बाद वाला यहाँ पे जो है, अगर पांच से कम है, zero one two three four ये है, तो एज it is लिखा जाएगा। अगर पांच से ज्यादा है, पांच नहीं, पांच से ज्यादा छह सात आठ नौ, तो फिर एक बढ़ा के लिखेंगे, यहाँ पे फाइव कर देंगे। अगर यहाँ मान लीजिए छह रहता तो हम तुरंत इसको फाइव कर देते, एक बढ़ा देते।
मतलब पांच से कम रहेगा तो एज it is लिख देंगे, पांच से ज्यादा रहेगा तो बढ़ा देंगे, और अगर पांच रहेगा तब क्या करेंगे? तो कभी कभी बढ़ेगा, कभी कभी नहीं बढ़ेगा। कब कब बढ़ेगा? तो तब बढ़ेगा जब यहाँ पे इवन हो तो एज it is लिखाएगा, ऑड हो तो बढ़ेगा। अब क्या हम बोले, ये जो हम बोल दिए ना फटाफट, उसको तुरंत प्रॉपर वे में लिख देते हैं, फिर उसके बाद एग्जाम्पल से सारा क्लियर कर लेंगे। देखिए हेडिंग दे दीजिए रूल्स, है ना, rules for round off a number. लिखिए रूल्स, रूल्स फॉर, किसके लिए rules? Rules for round off, round off, round off का मतलब होता है काट छाट, है ना, कि राउंड ऑफ कर दो, जैसे नहीं बोलते हैं कि मान लीजिए कहीं पे गए सोलह रुपए किलो मिल रहा है भिंडी, तो हम कहते हैं भैया राउंड ऑफ कर दीजिए, पूरा पूरा लगा दीजिए ना पंद्रह रुपए ऐसे, वही राउंड ऑफ करना। Rules for round off a number, a number, round off a number. चलिए क्या क्या है, तो अब जरा ध्यान दीजिए, जैसे हम यहाँ पे आपको एग्जांपल दे रहे थे ना 3.141, इस तरीके से एग्जांपल दे रहे थे। मान लीजिए यहाँ पे कुछ वैसा था, वन, ऐसा था 3.41141, या चलिए ना कुछ भी ले लेते हैं, मान लीजिए 1.41423 ऐसे कुछ करके था। हम क्या बोले थे कि तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक, क्या बोले थे हम? हाँ गुड गुड क्वेश्चन कि आगे पांच रहे तो क्या करेंगे, यही हम समझाएंगे अभी, आगे पांच रहेगा तो क्या करेंगे समझाएंगे। देखिए 1.41423 एंड सो ऑन, अगर हम बोलते हैं कि तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक, क्या बोले, तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक, तो क्या होता है एक दो तीन, यहां तक तीन जाता है। This is third significant figure यही है। अच्छा हम तीन ही क्यों, चार भी तो बोल सकते थे, तो चार बोल सकते थे, पांच भी तो बोल सकते थे, छह भी तो बोल सकते थे, कुछ भी बोल सकते थे। तो जो भी बोलना है, तो हम जो बोलना चाह रहे हैं तीन या चार या पांच, उसको एन नाम दे देते हैं। तो हम क्या बोल देते हैं, एंथ प्लेस। रूल थोड़ा हम बहुत अच्छे से लिखेंगे, पहले सब लिखना है उसके बाद समझेंगे। एंथ प्लेस, यहाँ पे एंथ प्लेस है, और यहाँ पे मान लीजिए चला जाए कि N plus one place, N plus one place, मतलब समझिए जैसे अभी हम बोल रहे थे ना, एक एग्जाम्पल साथ साथ लेके चलते हैं हम लोग। यहाँ पे जैसे हम बोल रहे थे कि 1.41423 2 डॉट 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 ऐसा कोई नंबर था मान लीजिए, हम बोल रहे थे तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक, तीन, तो जो एन का बात हो रहा है ना वही है तीन हमारा, एक दो तीन, ये हमारा तीन है, थर्ड सिग्निफिकेंट फिगर यही है तीन। तो इसके बाद अगर ये तीन है तो तीन प्लस वन, मतलब अगर इसको एन बोल रहे हो तो एन प्लस वन वाला आगे है। तो वही चीज बोल रहा है कि अगर एन प्लस वन टर्म्स जो है बाद वाला टर्म्स में अगर मान लीजिए जीरो हो, वन हो, टू हो, थ्री हो या फोर हो, कि अगर बाद वाले टर्म्स में एन प्लस वन टर्म्स में zero one two three four हो तो उसके पहले वाले टर्म्स, जैसे यहाँ वाला, इसके बाद वाले टर्म्स में zero one two three four में से कोई भी हो तो उसके पहले नो चेंज, क्या लिखेंगे, अनचेंज। तो उसके पहले एंथ प्लेस पे क्या होगा, अनचेंज होगा। क्या होगा, अनचेंज्ड होगा। बात समझे, अनचेंज्ड। बात क्लियर हुआ? जैसे कि तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक बोले थे, तो यहाँ पे तीन सिग्निफिकेंट, यही है हमारा एन। इसके बाद वाला देखिए चार है, इसमें से कोई भी रहेगा तो इसके जस्ट पहले क्या होगा, एज इट इज रह जाएगा, लिखा गया अनचेंज। अच्छा, यही चीज अगर ऐसा रहता एन प्लस वन में बाद वाले टर्म्स में, बाद वाले जगह पर क्या होता, पांच छोड़ करके छह रहता, सात रहता, आठ रहता या नौ रहता, इसमें से कोई भी रहता तो इंक्रीज बाय वन, तो उसके जस्ट पहले वाले को इंक्रीज एक बढ़ा करके लिखते हैं, increase by one, increased by one की एक बढ़ा करके लिखते हैं कि एन प्लस एन टर्म्स को एक बढ़ाते हैं। अगर बाद वाली जगह आगे वाले में इसमें से कोई रहता तो एक बढ़ा करके लिखते हैं, ये रहता तो एज इट इज लिख देते हैं। अच्छा, अब बहुत अच्छा सवाल है आप लोगों का कि अगर फाइव रहता तो क्या होता, जैसे पांच से छोटा रहे तो एज इट इज लिखेंगे, पांच से बड़ा रहे तो बढ़ा के लिखेंगे। अगर पांच रह गया तो क्या लिखेंगे, तो अगर पांच रह गया, मान लीजिए पांच ही रह गया, तो उस केस में दो स्थिति है। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे समझिए साथ साथ, जैसे मान लीजिए कि one point two one five two one five, अब, अब ये सिक्स भी seven and so on dot dot है। अगर आपसे बोल दिया कि दो सिग्निफिकेंट फिगर तक या तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक, कितना तक, तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक आप इसको राउंड ऑफ करिए, छोटा करिए, तो क्या करेंगे, तीन काउंट करेंगे कहां से कहां तक गया, पहला, दूसरा, तीसरा, यही हमारा यही खत्म हो रहा है, यही हमारा एनवा है, वही तीन है। उसके बाद देखिए कौन है, कौन है जी, यही तक हमको काटना था ना, उसके बाद पांच है, कैसे कटेगा, यहाँ तक कौन है, वन पे खत्म हो रहा था, इसके बाद कौन है, पांच है। अगर पांच से कम रहता तो पूरा लिख देते हैं, पांच से ज्यादा रहता तो बढ़ा के लिख देते हैं, और यहाँ तो पांच है, कैसे होगा। इस सिचुएशन में तुरंत वापस आ जाएंगे, जैसे पांच देखे ना तुरंत वापस वहीं पे आ जाइए जहां हमको कंप्लीट हो रहा था, और वहां देखेंगे कि इवन है कि ऑड है, ये ये इवन है कि ऑड है, तो आप खुद ही देखिए ये इवन है कि ऑड है, ऑड है। अगर ये ऑड है तो एक बढ़ा करके लिख देंगे, मतलब वन पॉइंट टू वन नहीं फिर टू लिख देंगे, एक बढ़ा देंगे यहाँ पे, वन पॉइंट टू टू हो जाता। अगर यहाँ इवन होता, मतलब ऐसा होता कि one point two four five seven, तब उस केस में यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर पे क्या होता है, एज इट इज रहता, नो चेंज। इवन रहेगा इन प्लेस पर नो चेंज, ऑड रहेगा तो इंक्रीज करेंगे। This is the rule. तो क्या लिखेंगे इसको हम लोग कि अब एन प्लस वन यही एन प्लस पे कि अनचेंज, अनचेंज कब होगा, अनचेंज इफ एन प्लेस पर क्या हो, इफ इवन, और क्या increase by one, increased by one if odd, odd रहेगा तो, और रूल क्या है, फाइव के लिए ही रूल है, तो बस यही चीज तीन है भाई, तो देख लीजिए यही तीन को रूल है हम लोग का।
चलिए जल्दी से देख लीजिए, और कहीं पे कोई सवाल वगैरह हो तो आप हमसे पूछे जल्दी से। अब कुछ नहीं, बहुत सारे क्वेश्चंस कर लेंगे, ये अप्रोक्सीमेशन का जो टॉपिक है कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट क्लास में हम और भी बहुत सारा कॉन्सेप्ट समझाएंगे, टॉपिक्स वगैरह डिस्कस करेंगे, पर फिलहाल यहाँ पे आइए। उम्मीद है कि ये बातें जो है आप सब बच्चों को समझ में आ गया होगा, लेकिन अब बढ़ते हैं कुछ एग्जाम्पल्स की ओर। देखिए आइए ना कुछ एग्जाम्पल्स कर लेते हैं। लिखिए, क्वेश्चन है taking, taking pi equal to, pi equal to कितना पाई का वैल्यू दिया हुआ है three point one four one five nine five nine two six five two six five three five dot dot dot. अभी और पाई का वैल्यू जाता है, तो ये पाई का वैल्यू दिया हुआ है। बोला गया कि राउंड ऑफ पाई, पाई को राउंड ऑफ करिए, round off pi, round off, round off pi कितना तक करना है, तो round off pi two three four five and six significant figure, and six significant, six significant figure, कि इतना तक आप लोग इसको राउंड ऑफ करिए। अब ध्यान दीजिए एक ही क्वेश्चन में चार क्वेश्चंस है। अब यहाँ पे आपसे बोला गया है क्या, सॉल्यूशन देखिए इस क्वेश्चन का, आपसे पाई का वैल्यू दिया हुआ है, तो हम क्या लिख सकते हैं कि वी हैव, क्योंकि स्टूडेंट हमारे पास अभी तो हम जब क्लास, जब ये जैसे ही टॉपिक कंप्लीट होगा तो एमसीक्यूज हम आपसे करवाएंगे, उस समय हम आपसे खूब अच्छे तरीके से हम आपको यहाँ पे आगे खूब अच्छे तरीके से बताएंगे कि एमसीक्यूज कैसे क्वेश्चन है, कैसे ऑप्शंस होंगे। फिलहाल कॉन्सेप्ट समझिए कि पाई का वैल्यू दिया हुआ है आपको इतना बड़ा सा, आपसे बोला कि इस वैल्यू को राउंड ऑफ करिए, मतलब काट छाट के छोटा करिए, अप्रॉक्स करिए, कितना, तो पहले तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक करिए एक क्वेश्चन, फिर बोल रहा है चार तक भी कर दीजिए, पांच तक भी करिए, छह तक, चार क्वेश्चन है इसमें। तो सबसे पहले हमारे पास पाई का वैल्यू कितना है, इतना बड़ा सा पाई का वैल्यू ला के रख दीजिए, यहाँ भाई हमारे पास पाई का वैल्यू ये है। अब अच्छा, तो देयरफॉर अब इसी पाई को हम क्या लिख सकते हैं कि this is pi equal to, पहले कितना सिग्निफिकेंट फिगर तक, तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक करना है हमको राउंड ऑफ। कैसे करेंगे, पहले तो काउंट करिए तीन सिग्निफिकेंट फिगर कहाँ तक आ रहा है। तो देखिए एक दो तीन, ध्यान दीजिएगा सिग्निफिकेंट फिगर और डेसिमल प्लेसेस अलग अलग चीज है। डेसिमल प्लेसेस जो है डेसिमल के बाद काउंट होता है, तो सिग्निफिकेंट फिगर बोला है तो हम काउंट कर लिए सिग्निफिकेंट फिगर, पहला दूसरा तीसरा सिग्निफिकेंट फिगर यहीं पे, यही तीसरा है। तो देखिए हमको यहाँ तक तीन कंप्लीट हो जाएगा सिग्निफिकेंट फिगर। आगे क्या है जी, आगे क्या है, वन है, मतलब zero one two three four है, वन है, पांच से छोटा है तो नो चेंज, तो फिर थ्री पॉइंट वन फोर ही लिखा जाएगा। तो हम क्या लिखेंगे, पाई का वैल्यू लिखेंगे यहाँ पे, क्या लिखेंगे कि थ्री पॉइंट वन फोर, बस यही हो गया ना, थ्री यही ना है भी, यही ना तीन हो गया आपका। देखिए थ्री पॉइंट वन फोर, यही तीन यहीं पे सिग्निफिकेंट फिगर कंप्लीट हो रहा है तीन, तो उसके बाद कौन है वन, पाँच से छोटा है ना, तो इसलिए नो चेंज, तो थ्री पॉइंट वन फोर ही इसका हो गया। तो क्या लिख देंगे हम यहाँ पे कि थ्री सिग्निफिकेंट फिगर बोलिए चाहे डिजिट बोलिए, एक ही बात है, थ्री सिग्निफिकेंट डिजिट तक ये राउंड अप हुआ है। फिर पाई का वैल्यू और आगे बढ़ते हैं, अब इसके बाद फोर तक करते हैं। तो देखिए काउंट करिए वन टू थ्री फोर, यहाँ तक फोर तक हो गया। उसके बाद स्टूडेंट आगे फाइव है, अभी तुरंत हम फाइव के लिए रूल बताए थे कि जैसे फाइव मिले, फाइव से कम मिलता तो पूरा लिख देते वैसे ही, फाइव से ज्यादा मिलता तो एक बढ़ा के लिखते, लेकिन फाइव मिला तो तुरंत हम उसके जस्ट पीछे आएंगे, फाइव मिला तो तुरंत पीछे आइए, देखिए इवन है कि ऑड है, तो क्या है ऑड है, ऑड विषम संख्या, तो एक बढ़ा करके लिखेंगे यहाँ पे। तो क्या लिखाएगा, तो यहाँ पे लिखाएगा, लिखाएगा थ्री पॉइंट वन फोर वन नहीं लिखाएगा क्योंकि फाइव है आगे और ये क्या है ऑड है, तो तुरंत टू लिखा जाएगा, एक बढ़ा जाएगा, बढ़ जाएगा। ये कितना हो गया, तो ये हो गया स्टूडेंट फोर सिग्निफिकेंट डिजिट। कितना हो गया ये फोर सिग्निफिकेंट डिजिट हो गया। अब आइए पाई का वैल्यू फाइव सिग्निफिकेंट डिजिट करते हैं तो क्या होगा, one two three four five, five यहाँ तक हो रहा है, फाइव के बाद क्या नाइन है, पांच से अधिक है, तो मतलब एक बढ़ाना पड़ेगा, तो सिक्स कर देना पड़ेगा, तो three point one four one six कर दीजिए, तो three point one four one six कर दीजिए। फाइव सिग्निफिकेंट फिगर तक काम किया इसमें हम लोग। अब एक जल्दी से लिख लेते हैं पाई का वैल्यू अब सिक्स सिग्निफिकेंट डिजिट तक, तो एक दो तीन चार पाँच छः, इसके बाद कितना दो है, पाँच से छोटा है ना, तो नो चेंज, जैसे यहाँ तक हो रहा वही लिखा जाएगा। तो three point three point one four one five nine, ये हो गया कितना सिक्स सिग्निफिकेंट डिजिट तक, ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है, चलिए, तो मुझे उम्मीद है कि सारे बच्चों को खूब अच्छे से समझ में आ गया होगा। वेरी गुड संदीप। चलिए हाँ, चलिए आते हैं अब कुछ क्वेश्चन जो है हम आपके लिए छोड़े जाते हैं। एक क्वेश्चन है, हम्म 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 क्वेश्चन है, होमवर्क दे देते हैं आप लोग को। या क्या बोला गया है, round up the number, round up the number, कौन सा नंबर है, two point one seven two eight two one nine three two, ठीक है, to six significant digit, answer करना है।
सिग्निफिकेंट डिजिट। और आंसर जो है कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा। हम बस ये देखना चाह रहे हैं, हालांकि आने वाले नेक्स्ट क्लासेस में लेक्चर नंबर टू में हम इससे रिलेटेड और भी कुछ कुछ एमसीक्यूज वगैरह, जब जैसे यूनिट वन जैसा हम लोग पढ़ते हैं भाई, यूनिट वन जैसे ही Complete होगा तो एमसीक्यूज वगैरह हम करवाएंगे आप लोग को। पर फिलहाल कॉन्सेप्ट सीखना है। टोटल बीस से बाईस क्लासेस में पूरा Complete करवा देंगे सारे यूनिट्स खूब अच्छे से। फिर एमसीक्यूज भी करवाया जाता है, चैप्टर खत्म होगा एमसीक्यूज करवाते हैं। फिलहाल इसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है कि ये हमारे पास नंबर है, छह डिजिट तक सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करना है। स्टूडेंट मिलेंगे हम लोग कल अपने टाइम पर एप्लीकेशन में, ठीक है। आप लोग एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिएगा और बाकी नेक्स्ट मिलते हैं हम लोग लेक्चर टू के साथ। Thank you.